Hello my dear friends, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Your Study Guide पर। आज इस वीडियो में हम जीवविज्ञान के इम्पोर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ये सभी प्रश्न सेलेक्टेड और इम्पोर्टेंट हैं, चाहे आप टीचिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या किसी मेडिकल एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए बेहद हेल्पफुल होने वाली है। बिना देर को स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाले नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। So let's start this video. पहला प्रश्न, मानव त्वचा की औसतन मोटाई कितनी होती है? तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन ए के साथ दो एम एम, दो मिमी हमारे स्किन की मोटाई होती है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा two M M. Question number second, मानव शरीर में पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ स्थित होती है, कहाँ होती है? तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा डी के साथ मस्तिष्क में पिट्यूटरी ग्लैंड। पिट्यूटरी ग्लैंड जो होती है उसको master gland of our body कहते हैं। मास्टर ग्लैंड यानी कि सभी ग्रंथियों की वो मास्टर है। इसे हिंदी में पीयूष ग्रंथि कहते हैं। तो यहाँ से तीन क्वेश्चन बनेंगे। पिट्यूटरी ग्लैंड कहाँ स्थित होती है? तो ब्रेन में, और इसे हिंदी में पीयूष ग्रंथि या मास्टर ग्रंथि कहते हैं। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है B.Ed Entrance Exam का। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड, अंतःस्रावी ग्रंथियाँ जो एंडोक्राइन ग्लैंड हैं हमारे शरीर के अंदर पाई जाती हैं, वो किसका स्रावण, किसका सिक्रीशन करती हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, एंडोक्राइन ग्लैंड हार्मोन का सिक्रीशन करती हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से कौन सा एक एंजाइम है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, ट्रिप्सिन एक एंजाइम है जो एक डाइजेस्टिव एंजाइम है, हमारे भोजन को पचाने में हेल्प करने वाला एंजाइम है trypsin enzyme. D option right हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, मानव के मूत्र में, मानव के यूरिन में अपशिष्ट पदार्थ वेस्ट मटेरियल के रूप में पाया जाता है तो यूरिया। आप जानते होंगे कि ह्यूमन यूरिन में यूरिया की मात्रा अधिक होती है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का बी ऑप्शन राइट हो जाएगा यूरिया। बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है।
इम्पॉर्टेंट सभी हैं क्योंकि सभी सेलेक्टेड प्रश्न लिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सामान्य मनुष्य का तापमान कितना होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। बहुत ही ये बेसिक सा सवाल है लेकिन ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, तो सभी सेलेक्टेड और इम्पॉर्टेंट प्रश्न लिए गए हैं जीव विज्ञान के। लोगों की क्वेरीज आ रही थी कि मैम एक बार जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न पर वीडियो बनाइए। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में कौन सी ग्रंथि अश्रु का स्रावण करती है? अश्रु माने आंसू का सिक्रीशन करती है। तो आपको बता दें कि जो लैक्रिमल ग्लैंड है वो आंसू का सिक्रीशन करती है। चाहे हम रोते हैं खुशी में या गम में, तो भी लैक्रिमल ग्लैंड ही आंसू का सिक्रीशन करती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A. Question number eight, त्वचा का रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, मेलेनिन के कारण हमारे त्वचा का रंग डिसाइड होता है कि हम काले होंगे या गोरे होंगे। तो आपने गाना तो सुना ही होगा, हम काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं, तो वही है, मेलेनिन के कारण हमारे त्वचा का रंग बनता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, प्यूपिल जो हमारे आँखों की पुतली होती है वो किसका हिस्सा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो मानव नेत्र ह्यूमन आई है उसमें प्यूपिल होता है। तो ये तो हमने नाइन्थ में ही पढ़ लिया ह्यूमन आई, तभी से हम जान गए कि पुतली हमारे मानव नेत्र का हिस्सा है। लेकिन ये क्वेश्चन पूछा जाने वाला प्रश्न है, तो इसीलिए तो कह रहे हैं सभी सेलेक्टेड और इम्पोर्टेंट प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, दांत और अस्थि को मजबूत बनाने वाली धातु है कैल्शियम। तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, कैल्शियम। दूध में क्या पता था? कैल्शियम। हम डेली दूध पीते हैं, हड्डियाँ मजबूत होंगी हमारी, तो दूध पिया करिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन, मिर्गी इनमें से किसकी बीमारी है? मिर्गी एक बहुत ही भयानक बीमारी है जिसमें मरीज इधर उधर छटपटाने लगता है, उसको पता नहीं होता है ना कि वो क्या कर रहा है, कहाँ जा रहा है, क्या कर रहा है। तो इसमें आपको एक माइंडसेट लग गया होगा कि इसमें तंत्रिका तंत्र, हमारा नर्वस सिस्टम ही प्रभावित हो जाता है, तो इससे हमको पता नहीं चलता कि हम कौन सी गति कर रहे हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B right answer question number eleven का। आगे बढ़ते हैं।
गर्भावस्था में बढ़ते हुए भ्रूण की छवि को देखने के लिए किस तकनीकी का प्रयोग किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अल्ट्रासाउंड। अल्ट्रासाउंड का आपने बहुत बार जिक्र सुना होगा कि जब प्रेग्नेंट लेडी हैं तो उनका अल्ट्रासाउंड कराने जाना है, तो न्यू बेबी फॉर्मेशन कैसा हो रहा है, बेबी अच्छा है नहीं अच्छा है, इसके लिए अल्ट्रासाउंड करा के डॉक्टर बेबी की जांच पड़ताल करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अल्ट्रासाउंड, अल्ट्रासाउंड के द्वारा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इंसुलिन का स्राव, इंसुलिन का सिक्रीशन किससे होता है? तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन सी, अग्नाशय से इंसुलिन का सिक्रीशन होता है। अग्नाशय को इंग्लिश में पैनक्रियाज बोलते हैं, तो पैनक्रियाज जो है वो इंसुलिन का स्रावण करती है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। Question number question number fourteen, एक हार्मोन जिसका स्राव केवल स्त्री के शरीर में होता है, एक ऐसा हार्मोन है जिसका सिक्रीशन केवल फीमेल बॉडी में होता है, तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, प्रोजेस्ट्रॉन एक ऐसा हार्मोन है जो केवल फीमेल बॉडी के अंदर होता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B progesterone. Question number fifteen, शरीर में कैल्शियम ऑक्सलेट की बहुत अधिक अगर मात्रा हो जाती है डैश डैश कारण बनती है। खाली स्थान को भरना है, तो कैल्शियम ऑक्सलेट जब हमारे शरीर में अधिक मात्रा में हो जाता है तो वो पथरी स्टोन का कारण बन जाता है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट आंसर, कैल्शियम ऑक्सलेट से पथरी होती है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सिरहोसिस रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? सिरोसिस रोग बेसिकली हमारे यकृत लीवर को प्रभावित करता है। जो सिरोसिस रोग है वो यकृत लीवर को प्रभावित करता है, तो हमारे डाइजेशन पे भी इफेक्ट पड़ता है। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, कौन सी बीमारी दिल से संबंधित नहीं है, हमारे हार्ट से रिलेटेड नहीं है, कौन सी डिजीज है? तो ऑप्शन डी मायोकार्डियल रप्चर जो है वो हमारे हार्ट डिजीज से रिलेटेड नहीं है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल हो जाएगा correct, myocardial rupture.
अगला क्वेश्चन एटीन, एलिसा टेस्ट किस परि किसका परीक्षण है? जब हम एलिसा टेस्ट कराते हैं तो हम बेसिकली कौन सी डिजीज़ का पता लगाते हैं? तो एक H I V human immunodeficiency एक बीमारी है, उसके बारे में हम पता लगाते हैं एलिसा टेस्ट के द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन बी के साथ, H I V human immunodeficiency. इसका फुल फॉर्म भी पूछा गया है B.Ed Entrance Exam में, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठा के देखिए B.Ed Entrance Exam का। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, एड्स शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? जब हमें एड्स हो जाता है तो हमारा जो शरीर का डब्ल्यू बी सी है, हमारे शरीर का रोग प्रतिरोधक क्षमता है, वही नष्ट हो जाता है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट, रोग प्रतिरोधक क्षमता ही हमारे शरीर की ख़त्म हो जाती है, जिससे हम अनेक बीमारियों से ग्रसित हो जाते हैं और आफ्टर ऑल डेथ हो जाती है। तो उन्नीसवें प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी नहीं ऑप्शन ए। रोग प्रतिरोधक क्षमता ही हमारे शरीर की खत्म हो जाती है, रोग प्रतिरोधक प्रणाली इम्यूनिटी सिस्टम हमारे शरीर का कमज़ोर पड़ जाता है और जितने भी फॉरेन बॉडीज़ आते हैं, चाहे बैक्टीरिया वायरस, सभी हमको इफ़ेक्ट करते जाते हैं और हमारी डेथ निश्चित है। यह एक ऐसी बीमारी है जो सेक्सुअलिटी के कारण फैलती है। और तो बहुत से कारण हो गए एड्स फैलने के, लेकिन जो मेन कारण है वो फिजिकल रिलेशनशिप सेक्सुअलिटी के कारण ही एड्स रोग होता है। लास्ट और बीसवां प्रश्न, इन्फ्लुएंजा किसके कारण होता है? तो आपको बता दें कि जो इन्फ्लुएंजा है वो वायरस के कारण होता है, विषाणुओं के कारण होता है। वायरस से एक और क्वेश्चन बनता है कि जो सजीव और निर्जीव के बीच की लिंक है वो क्या है? तो विषाणु है, वायरस है। हमारा हर बॉडी सेल्स से बना है, लेकिन विषाणु वायरस सेल्स का एक अपवाद है कि जो विषाणु है, जो वायरस है, वो सेल्स से न ही बना है, ए सेलुलर है, नॉन सेलुलर है, यह एक न्यूक्लियोप्रोटीन से बना है। तो यह सेल थियरी जो है उसका बिल्कुल एक्सेप्शन है।
Thanks for watching this video.